वनडे cricket का सबसे बड़ा मेला यानी कि World Cup आज से शुरू हो रहा है और भारत इस World Cup की मेजबानी कर रहा है। इस World Cup में 10 टीमें शिरकत करेंगी और आज पहला यानी कि ओपनर मुकाबला है न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के बीच। मेरे साथ 1983 World Cup winning captain Kapil Paaji on my right, Atul Wassan former India international on my left. और इन दोनों से बेहतर कोई नहीं हो सकता ये आकलन करने के लिए कि इस World Cup में किस टीम के कितने चांसेस है। इस खास वीडियो में हम 10 मिनट में 10 की 10 टीम्स के बारे में चर्चा करने वाले हैं और शुरुआत मुझे करनी होगी TEAM INDIA के साथ क्योंकि हम मेजबान भी हैं, तो यानी कि होस्ट का एडवांटेज भी है पाजी हमारे पास और साथ ही एक दबाव भी रहेगा World Cup जीतने का, अच्छा परफॉर्म करने का। इंडिया के चांसेस अकॉर्डिंग टू यू?
देखिए, अभी से अगर आप प्रेशर डालना चाहते हैं तो अलग बात है। ये है कि हमारी टीम बहुत बेहतर है, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन उसके लिए पहले कुछ मैचेस देखना बहुत ज़रूरी है। एक क्या होता है, टूर्नामेंट किस तरह चल रहा है, किस तरह आप खेल रहे हो, टीम कैसे हो रही है। अभी तक तो हमने बहुत सारे वनडे मैच देखे, IPL देखा, बाकी चीज़ें देखी, हम्म। लेकिन जिस चीज़ के लिए हम इंतज़ार कर रहे थे वो अब है। और बिल्कुल, और दूसरी वार्म अप तो आप खेले भी हैं, ऑस्ट्रेलिया से तीन खेल गए, आप श्रीलंका में खेल के आए हैं, ऐसा कुछ नहीं है, आप पाकिस्तान से भी खेल के, अगर चालीस दिन में इतने मैचेस खेलें, अगर उसको आप वार्म अप नहीं बोलते तो फिर वार्म अप हो ही नहीं सकता।
और हम वार्म अप नहीं खेल पाए।
ज़्यादा खेल दो तो भी चर्चा होती है, बहुत ज़्यादा cricket खेल रही है, शायद इतना काफ़ी है अपने प्लेयरों को जानने के लिए।
तो आप थोड़ा सा टाइम लेंगे इंडिया के चांसेस देखने के लिए।
पहले मैचेस देखना चाहूँगा एक दो किस तरह चल रहे हैं, कैसा माहौल है, किस तरह की ड्यू पड़ रही है, दूसरी टीमों का क्या कितना स्ट्रांग है, तो आप ओपिनियन दे सकते हैं। हाँ, दिल कुछ कहता है, दिमाग कुछ कहता है।
ठीक है, तो स्ट्रेंथ और वीकनेस पर ही बात करते हैं। अतुल, TEAM INDIA के चांसेस अकॉर्डिंग टू यू इस World Cup में?
देखिए, काफ़ी अच्छे हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि पाजी ने जो कहा है, जो पेपर पे चीज़ है ना, सबको नज़र आ रही है, ऑब्वियस को स्टेट करना बेकार बात है। पर मुझे लगता है सबसे बड़ी बात जो है, <clears throat> जो अभ्यास की बात है, एक 50 ओवर का एक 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 एब एंड फ्लो रहता है, उसके उसके अंतरिक उसके उसके हिसाब से ज़्यादा मैचेस नहीं हुए हैं, क्योंकि जो बीच का पीरियड है उसमें हमने बारिश के मैचेस देखे श्रीलंका में, तो वो एक सही एक टेस्ट मॉडल नहीं है जिसके बेसिस पे कह सकें हाँ बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पे एक्सपीरियंस जो विराट का है मिडिल ओवर्स में पेस करना और उसके बाद आपको जो रन रेट बढ़ाना होता है, फील्डिंग का जो सिस्टम चेंज हुआ है उसके मुताबिक मुझे लगता है टीम जो बढ़िया एडजस्ट करेगी और ड्यू फैक्टर सबसे बड़ी बात है। पर फिर भी साथ में मुझे लगता है आपने दस मिनट में दस टीम्स करने को बोला है, मुझे लग रहा है हम नौ मिनट इंडिया पे करेंगे और एक मिनट बाकी टीमों को रैपअप कर देंगे।
नहीं, मैं जल्दी से जा रही हूँ दूसरी टीम पर जो आज अपना ओपनर मुकाबला भी खेल रही है, यानी कि इंग्लैंड की टीम जो पिछले बार के विनर्स हैं और डिफेंडिंग चैंपियंस हैं। पाजी, स्ट्रेंथ और वीकनेस के लिहाज से इंग्लैंड टीम जिन्हें एजिंग क्रिकेटर्स की टोली कहा जा रहा है, आप उन्हें कितने चांसेस देते हैं?
आप ये कह सकते हो एक्सपीरियंस टीम है, सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस टीम भी कह सकते हो। और मुझे ये लगता है कि इंग्लैंड शायद पिछले चार पाँच सालों में उनको रियल वनडे cricket का मीनिंग समझ आया। नहीं तो वो खेलते थे प्रोफेशनल cricket, ऐसे खेलना है, सीधा खेलना है। उनमें कोई इतने बल्लेबाज नहीं आए थे जो आपको डरा सकते हैं। लेकिन हाल ही में जो cricket देखिए कि उनके पास तीन चार ऐसे बल्लेबाज आ गए हैं जो किसी टीम को किसी टाइम भी अकेले अपने दम पर जिता के लेके जा सकते हैं।
बिल्कुल, मुझे लगता है हाँ, क्योंकि वाइट बॉल cricket का जिस तरह से इंग्लैंड ने एक तरह से नज़रिया चेंज किया है, मुझे लगता है टी ट्वेंटी से उसके बाद उनकी अब जो हंड्रेड शुरू हुई है वहाँ पे, और खासकर से फियरलेस cricket, वो डर ही नहीं रहे।
हम्म तो बैज़ बॉल cricket.
बैज़बॉल वो टेस्ट मैचेस भी ऐसे खेल रहे हैं और शायद ये एटीट्यूड कई बार भारी पड़ता है, पर ज़्यादातर देखें तो मैच जीत रहे हैं। तो पाजी ने सही कहा, पहले जब वनडे की शुरुआत हुई थी तो इंग्लैंड ने थोड़ा सा स्नॉबिश अपना एटीट्यूड दिखाया था कि नहीं जी ये तो लप्पेबाज होंगे, ये हम तो सीधा खेलेंगे, हम तो ड्रॉ खेलते हैं।
हम्म।
तो इसलिए शायद पाँच दस साल निकल गए। उसके बाद जब रियलाइज़ करा कि वनडे ही cricket है, तब उन्होंने रियलाइज़ करा, तब लेट हो चुके थे। पर टी ट्वेंटी के बाद उनके पास प्लेयर्स आए, जॉस बटलर हो गए, बेन स्टोक्स हो गए, डेविड मलान है, और उनके जो बीच के जो उनके पास फास्ट बॉलर्स आए, मार्क वुड फास्टेस्ट बॉलर है मुझे लगता है, क्रिस वोक्स है और मोइन अली के बाद, तो आई थिंक इतनी बैलेंस टीम है और IPL उनको खिला के हमने और तेज़ कर दिया।
हम्म। हमने और तेज़ कर दिया और आपको मैंने इंग्लैंड के बारे में मौका देके आपने इंडिया से ज़्यादा टाइम ले लिया इंग्लैंड के लिए। <laughs> चलिए अब हम बात करते हैं अगली टीम की और चलिए पिछली बार के World Cup फाइनलिस्ट की क्योंकि बात हो रही है तो न्यूजीलैंड की बात करना जायज़ है। न्यूजीलैंड के लिए आ, बहुत ज़्यादा नई कंडीशंस नहीं है। पाकिस्तान में काफ़ी cricket खेला है, बांग्लादेश में खेला है, इंडिया में खेला है, सब कॉन्टिनेंट को अच्छे से जानते हैं पाजी। लेकिन न्यूजीलैंड वो टीम है जो फाइनल्स तक पहुंच जाती है, सेमीफाइनल्स तक पहुंच जाती है, ट्रॉफी लिफ्ट कर पाते हैं। इंडिया जैसी स्टोरी है।
देखिए, पिछली बार तो सिर्फ अनलकी कह सकते हैं कि लास्ट बॉल पे भी बल्ले पे बॉल लगता है।
ट्रैजिक।
<coughs> बिल्कुल, अ, ऐसा मैं तो मानता हूँ कि वो जीत गए थे। हाँ, किताबों में आता है लेकिन उनमें कोई कमी नहीं थी। लेकिन न्यूजीलैंड टीम हमेशा आकर कुछ ऐसा परफॉर्म करती है जो लोग एक्सपेक्ट नहीं करते। शायद अब हम एक्सपेक्ट करना शुरू कर दिया कि न्यूजीलैंड की टीम ऐसी है किसी को भी आराम से हरा भी सकती है।
जी, और golden generation of cricketers Atul इन्हें कहा जा रहा है, लेकिन इसमें अ, दो सवाल है। केन विलियमसन का कितना बड़ा रोल रहेगा, उनका फिट रहना कितना ज़रूरी है न्यूजीलैंड के लिए, और दूसरा वो बोलते हैं कि हमारे ऊपर स्पॉटलाइट नहीं है, यही हमारी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है।
नहीं, स्पॉटलाइट क्यों नहीं है? बिकॉज़ रनर्स अप है पिछले बार के और हर बार आईसीसी में अच्छा करते हैं हमेशा। मुझे लगता है केन विलियमसन सही कह रहे हैं आप, वो ऐसा एक क्रक्स है जो ऐसा एक एक धुरी है, अगर वो नहीं रहे सही में तो फिर टीम बिल्कुल ढह जाएगी। उनके पास हिटर्स हैं, उनके पास जो फास्ट बॉलर्स हैं, टिम साउदी उनके एक वेटरन और है।
हम्म।
<clears throat> तो इन दोनों खिलाड़ियों का मुझे लगता है कि सैंटनर जो है, अगर उनके स्पिनर्स बीच में ऐसे नहीं लग रहा मुझे कि उनके स्पिनर स्पिन अटैक इतना पोटेंट है, तो अगर उनकी बैटिंग ने रन नहीं बनाए तो डिफेंड करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। अगर बॉल, क्योंकि बॉल उनकी गेंदबाज जो है स्विंग और सीम पे ज़्यादा करते हैं, यहाँ इतना होने वाला नहीं है।
हम्म।
तो
लेकिन उनके पास तीन फिंगर स्पिनर्स और एक ऑफ स्पिनर, लेग स्पिनर मुझे पता चला है कि टीम में है, तो अपने डिपार्टमेंट को पूरी तरह से कवर करके आए हैं, लेकिन ज़्यादा टाइम नहीं है, हमें पूरी दस की दस टीम्स कवर करनी है।
बट उनकी टीम का विलियमसन बैकबोन, जो रियल सेंस में कहते हैं कि वो बैकबोन है।
हम्म। एब्सोल्युटली। चलिए अब अगली टीम की तरफ बढ़ते हैं और बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की, जिसने हाल फिलहाल में ही इंडिया में तीन मैच की ओडीआई सीरीज खेली है। हालांकि वो सीरीज ऑस्ट्रेलिया हार गई, लेकिन उस सीरीज में भी आखिरी मैच में उन्होंने दिखा दिया पाजी कि कभी भी आप ऑस्ट्रेलिया को डाउन एंड आउट तो काउंट कर ही नहीं सकते। World Cup जैसा मैदान हो और ऑस्ट्रेलिया बड़ा चैलेंज ना बन के आए, हो ही नहीं सकता।
देखिए, ऑस्ट्रेलियन खेलने का जो तरीका है वो सबसे बेहतर है, उनका जो माइंडसेट है, खेलना तरीका, इसीलिए शायद हर बार वो World Cup के फाइनल में आती है या सबसे ज़्यादा World Cup की ट्रॉफीज़ जीती है। आप उनको कभी कह ही नहीं सकते कि इनकी टीम तैयार नहीं है या नहीं है। वो कहीं से भी प्लेयर निकल के आते हैं और इस तरह की परफॉर्म करते हैं, World Cup आता है तो आप उनको कभी रूल आउट नहीं कर सकते, कहीं भी खेल रहे हो।
जी, और अतुल, क्या आप इस बात से वाकिफ सहमत हैं कि ऑस्ट्रेलिया का जो विनिंग एटीट्यूड है, नेवर से डाई एटीट्यूड है, वही उन्हें एज देता है?
बिल्कुल, मुझे लगता है कि जो एग्रेसिव एटीट्यूड है, उसके अलावा उनके प्लेयर्स देख लीजिए, एक स्टार्क, कमिंस और हेजलवुड, उसके बाद उनके पास ऑलराउंडर मैक्सवेल है, जॉश इंग्लिस है और बहुत बढ़िया उनके पास स्टॉइनिस है, उसके बाद मिचेल मार्श।
मैक्सवेल बहुत अच्छा कर रहे हैं, स्टोइनिस है, हाँ।
तो उनके लगता है कि ऐसी टीम भरी पड़ी है, सिर्फ एक वीक है कि डेविड वार्नर जो है उनकी फॉर्म की बात हो रही थी, पर मुझे लगता है कि नहीं, वो स्टीव स्मिथ और लाबुशान जो है वो भी है, तो ऐसी टीम है कि लगता नहीं कि वीक पॉइंट क्या है, इसलिए वो टीम सबसे ज़्यादा खतरनाक है इंग्लैंड के बाद।
लेकिन वार्म अप में अच्छा खेला उन्होंने।
स्पिनर इतने बेहतर नहीं है जितने उनके पास हुआ करते थे। बाकी उनके हर तरह से फील्डिंग में कमी नहीं है, रनिंग बिटवीन द कमी नहीं है, और बल्लेबाजी तो आपने बोल दिया कि सात बल्लेबाज ऐसे हैं जो अपने बलबूते पे मैच जीत सकते हैं। तो इसलिए ऑस्ट्रेलिया को अगर कोई वीक पॉइंट आता है तो एक स्पिन गेंदबाजी के अलावा कुछ नहीं।
तो ऑल डिपार्टमेंट्स कवर्ड है मोस्टली ऑस्ट्रेलिया के, लेकिन सिर्फ एक डिपार्टमेंट है, वो है स्पिन गेंदबाजी, जिसमें वो थोड़े से कमज़ोर साबित हो सकते हैं। लेकिन अब एक उस टीम की बात करते हैं जिसके खिलाफ भारत के मुकाबले पर सबकी निगाहें हैं। वो मैच होगा चौदह अक्टूबर को, और मैं बात कर रही हूँ पाकिस्तान की टीम की। बाबर की सेना भी हिंदुस्तान में है और जल्दी उनका भी ओपनिंग मुकाबला होगा। पाकिस्तान की टीम स्ट्रेंथ और वीकनेस पाजी आपके हिसाब से क्या है?
देखिए, उनकी स्ट्रेंथ सबसे बड़ी ये है <clears throat> वो किसी को भी हरा सकते हैं ऑन गिवन डे।
अनप्रिडिक्टेबिलिटी। हम्म
सबसे अनप्रडिक्टेबल टीम है वो है पाकिस्तान की टीम। लेकिन ये भी मैं साथ में कहूँगा कि उनके पास बड़े टैलेंटेड क्रिकेटर हैं कि आप बोलो छः के छः मैच लगातार जीत जाएंगे, ऐसी उनकी टीम नहीं है।
हम्म
आ, और साथ में बात करें कि उनके पास एक उभरती हुई टीम है, अब एक्सपीरियंस आ गया है, उनको काफ़ी मैच जीते हैं, अभी तक नंबर वन टीम थी, तो उनका कॉन्फिडेंस इस समय हाई है पिछले World Cup के हिसाब से।
अतुल, लेकिन दोनों वार्म अप मैचेस जो है लकी रहे पाकिस्तान के पूरे उनके मुकाबले हो पाए, लेकिन वो हार गए। और एक कमी जो सामने दिख रही है सबको वो ये है कि जैसे उनके जो सीमर्स, उनकी स्ट्रेंथ है, वो पिटना शुरू होते हैं, पाकिस्तान की टीम बैकफुट पर चली जाती है।
बिल्कुल, मुझे लग रहा है कि उनका जो स्पिन डिपार्टमेंट है वो थोड़ा हल्का नज़र आ रहा है। शादाब है तो ज़रूर, पर वो ऑलराउंडर है, उनके उनको आप विकेट टेकिंग के लिए नहीं यूज़ कर सकते। उनको दस ओवर डालेंगे अपने, पर वो स्टेडी डालेंगे। आ, उनके पास एक जैसे मिस्ट्री स्पिनर रहता है, रिस्ट स्पिनर ऐसा नहीं है जो पहले होता था, तो शायद वो कमी उनको महसूस होगी। पर एक तो फ़खर ज़मान भी काफ़ी इरेटिक हो रहे हैं, रिजवान रन बना रहे हैं, तो बाबर के ऊपर ज़्यादा अगर आप वो रखेंगे, ज़्यादा फोकस रखेंगे तो बाकी टीम थोड़ी सी हल्की है। दो तीन खिलाड़ी आउट होने के बाद नीचे थोड़ी हल्की टीम नज़र आती है मुझे लगता है।
चलिए, तो ये हुई पाकिस्तान की बात और हम सब कॉन्टिनेंट की टीम्स की बात कर रहे हैं तो बांग्लादेश की बात कर लेते हैं। और बांग्लादेश भी पाजी आप कहेंगे कि क्या थोड़ी बहुत अनप्रिडिक्टेबल टीम होती जा रही है? क्योंकि देखिए स्ट्रॉन्ग तो हुई है, पिछले एक दशक में हमने बहुत बदलाव देखे हैं बांग्लादेश की टीम ने। इस World Cup में आपको क्या लगता है उनके चांसेस के बारे में?
देखिए, बांग्लादेश ऐसी टीम है जैसे अफ़गानिस्तान, हाँ एक दो बड़ी टीमों को ज़रूर हराएंगे, उसमें कोई भी टीम आ सकती है, ऐसा नहीं है कि नहीं। और इन कंडीशन में वो बेहतर जानते हैं, वो खेल सकते हैं, क्योंकि बांग्लादेश और इंडियन कंडीशन में ज़्यादा अंतर नहीं है। और उन्होंने कहीं उनके बल्लेबाजों ने रन कर दिए तो उनके गेंदबाज आपको इंडियन पिच पे ज़्यादा रन बनाने नहीं देंगे।
हम्म, आपका क्या कहना है अतुल?
नहीं, मुझे लग रहा है कि हाँ, तमीम को नहीं लिया टीम में, बड़ी कंट्रोवर्सी हुई है, इंजर्ड थे वो, पर उनको लगता है कि इतना भरोसा है कि तमीम के बराबर उनके पास खिलाड़ी हैं, तो ये बताता है कि they are very confident with the batting. Shakib एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि with with ball and bat हमेशा फोकस में रहते हैं, पर उनके सीमर्स जो है, मुझे लगता है कि मुस्तफ़िजुर जो है इन विकेट्स पे इतनी एक्सपीरियंस के साथ वो एक ट्रम्प कार्ड है उनका। और मेहंदी हसन
क्या ऐसी टीम है जो टॉप फोर टीम्स को, इंडिया है चाहे ऑस्ट्रेलिया है, इंग्लैंड, इनको चैलेंज कर सकते हैं?
चैलेंज मुझे लगता है ऑड डे पे, पर ये नहीं कि कंसिस्टेंटली अगर चार पाँच छः मैचेस जीत जाएँ वो नहीं होने वाला।
ठीक है, चलिए बांग्लादेश की बात की और मैं एशिया की टीम्स को पहले यहाँ पर बात कर लेती हूँ और हम श्रीलंका की तरफ चलते हैं जिसने हाल फिलहाल में Asia Cup होस्ट किया, फाइनल्स तक भी पहुंचे। पाजी, अब अगर श्रीलंका की बात की जाए, अगेन वो टीम जो रिवाइवल मोड में है और ऑन अ गिवन डे तो बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, लेकिन कंसिस्टेंटली क्या आप देख रहे हैं उन्हें कहीं पर भी आते हुए आसपास टॉप फोर टीम्स के?
नहीं, जो आपने बोला है ना, ये टीम बन रही है और बनने के लिए शायद अगले World Cup में इनका बहुत स्ट्रॉन्ग टीम हो जाएगी। अभी उनके पास ऐसे प्लेयर नहीं हैं जो कंट्रोल कर सके, जो एक एक्सपीरियंस हो इतना। हाँ, उनमें दमखम बहुत है, लेकिन इतना नहीं है जो पहले हम चर्चा कर रहे थे कि सब मैच जीत सकते हैं। प्लेयर हैं लेकिन अभी तैयार नहीं है।
अभी तैयार नहीं है और कुछ उसका अंदाज़ा अतुल शायद वार्म अप मैच से भी मिला हो जब अफगानिस्तान के हाथों भी हार गई श्रीलंका की टीम। आ, वही बात है कि चले तो चले, नहीं चले तो बहुत ज़्यादा लंबा सफ़र भी तय करना बाकी है।
नहीं, मुझे लगता है उनको कंडीशंस चाहिए। अगर उन्होंने बिल्कुल थ्राइव करना है ना तो उनको वैसी बिल्कुल स्लो और लो जैसी पिचेस चाहिए, पर ऐसी पिचेस ऐसी पिचेस सिमिलर पिचेस हैं पर बनी नहीं, क्योंकि World Cup है तो ऐसी नहीं दी जाएंगी, क्योंकि अच्छे स्पोर्टिंग ट्रैक रहेंगे और शाम को ड्यू फैक्टर है, नाइट गेम्स है, तो मुझे लगता है कि बाइंड रहेगा पिच पे।
तो इंडिया में कौन सी ऐसी पिचेस हैं जो उनकी कंड्यूसिव हैं?
पर हसरंगा के ना होने से उनकी बॉलिंग अटैक वीक है, तो मुझे लगता है बैटिंग में अगर उन्होंने रन नहीं बनाए तो डिफेंड करना मुश्किल है, क्योंकि इनएक्सपीरियंस है, पतिराना है जो बेबी मलिंगा आए हैं और वेल्लागे ने अच्छा किया है, पर हसरंगा की कमी बहुत ज़्यादा है।
हम्म हम्म। लेकिन कई बार इंडिया के लिए ट्रिकी साबित हो जाती है श्रीलंका की टीम, ऐसा कुछ इस बार देख रहे हैं आप पाजी?
नहीं, वो तो हो सकती है, कोई भी टीम, छोटी टीम आके बड़ी टीम को हरा सकती है, लेकिन जो अतुल भी कह रहे हैं कंसिस्टेंसी नहीं है कि आप सब बड़ी टीमों को हराते जाओ और फिर आप बोलो कि दावा करो कि मैं टॉप फोर में आ जाऊंगा, ऐसा है नहीं उनकी टीम।
चलिए नेक्स्ट अप हम उस टीम की बात करते हैं जिसने वार्म अप मैचेस में श्रीलंका को हराया है और अफगानिस्तान के कुछ खिलाड़ी बहुत अच्छे आजकल फॉर्म में हैं, इंक्लूडिंग राशिद खान जिन्होंने काफ़ी खेला है इंडिया में और उनकी स्पिन गेंदबाजी के तो सब कायल हैं। पाजी आप क्या कहेंगे अफगानिस्तान की team, do they belong to the future of cricket?
Yes sure, ऐसा नहीं कह सकते। अगर देखिए फ्यूचर ऑफ cricket जब हम वेस्ट इंडीज़ की बात करें वो है ही नहीं और ये टीमें उनसे बेहतर खेल के आई हैं तो आप रिस्पेक्ट करना है। हाँ, इनके पास गेंदबाज है, जज्बा है, जोश है, लेकिन उनकी बल्लेबाजी ऐसी नहीं है कि वो आपको 300 रन दे दे। जहाँ पर 270 रन दे दिए तो वो किसी टीम को भी हावी हो सकते हैं। उनके पास ऐसे गेंदबाज हैं और ऐसा उनमें जज्बा या जोश नज़र आता है।
और यही जोश और जज्बा जो है पिछले कुछ टाइम से हमने देखा है अतुल, इसीलिए इंडिया पाकिस्तान की राइवलरी के बाद अफगानिस्तान पाकिस्तान के मैचेस बेस्ट सेलिंग होते हैं।
नहीं, मुझे लगता है टी ट्वेंटी होता तो मैं उनको इक्वल फुटिंग में रखता हूँ, पर फिफ्टी ओवर्स में जैसे ही लंबे मैच होते हैं तो जो जो हल्की टीम होती है कहीं ना कहीं गैप नज़र आ जाता है और वो आपको अच्छी टीम को अंदर आने देते हैं मैच के। टी ट्वेंटी में क्या होता है, आपका फेज आ गया, आप निकाल के ले गए। इसलिए मुझे लगता है कि राशिद जो है और मुजीबुर रहमान, ये दो खिलाड़ी हैं जो कई बार मैच पलट देते हैं। पर पाजी ने सही कहा कि 270 रन पहले बनाओ तो सही, क्योंकि इतने रन नहीं बनाओगे तो फिर फ़ायदा नहीं है, कुछ रन तो देने पड़ेंगे गेंदबाजों को। तो इसलिए बैटिंग थोड़ी सी उनकी वीक है।
बिल्कुल बिल्कुल।
मोहम्मद नबी अ, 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 नबी है उनके पास, पर गुरबाज एक अच्छे प्लेयर है। मुझे लगता है अगर गुरबाज अगर रन बनाएंगे अप अप द ऑर्डर तो फिर बढ़िया रहेगा।
और मिनोज नेदरलैंड्स को भी याद कर लेते हैं। नेदरलैंड्स की टीम भी यहाँ तक क्वालिफाई करके पहुंची है, World Cup में वो भी खेल रहे हैं। तो पाजी नेदरलैंड्स के प्लेयर्स के बारे में अतुल ने ऑलरेडी मुझे चैलेंज कर दिया है, मैं बहुत ज़्यादा नाम नहीं जानती हूँ, लेकिन लेकिन टीम के बारे में क्या कहेंगे?
नहीं, हम भी नहीं जानते। देखिए, ये कहिए कि वेस्ट इंडीज़ को पिछाड़ कर अगर आई है, कुछ ना कुछ तो होगा। मैं कभी ख्वाबों में नहीं सोच सकता था कि वेस्ट इंडीज़ टीम यहाँ पर नहीं होगी इस World Cup में और नीदरलैंड उनकी जगह आई है।
जी
तो ये तो World Cup जब शुरू होगा तो हम उनके प्लेयरों का भी पता चलेगा, क्योंकि कोई ज़्यादा मालूमात नहीं है। अगर आप बोलें कि हमें पता है,
पाजी यहाँ मुझे पूछना होगा, जब आप मिनोज थे 1983 में, क्या सेम सिचुएशन थी या इससे बेटर थी?
नहीं, इससे तो बेटर थी।
इतना नहीं था, इंटरनेशनल टीम थी। हाँ, फिर भी कह सकते हैं कि शायद उनको एक्सपीरियंस नहीं है। चर्चा वही आ जाती है कि अगर तीन चार मैचेस हों और उसमें से दो जीत जाओ, एक रेन बारिश के कारण चेंज हो जाए तो आप क्वालिफाई कर सकते हैं। यहाँ पर क्वालिफाई करने के लिए आपको रियली बेहतर खेलना होगा, क्योंकि आपके पास नौ मैचेस हैं और ये नौ मैचेस में एक आधा मैच बरसात से या आप कह सकते हो किसी तरीके से भी
और और
कारण से अफेक्ट हो जाए, हाँ।
अफेक्ट हो सकता है, वरना आपको बेहतर खेल के ही आना पड़ेगा।
और ये बात है मुझे क्योंकि हॉलैंड के खिलाड़ियों की दाद है, क्योंकि उनके वहाँ पे नेचुरल टर्फ पिचेस नहीं है, वो एस्ट्रो टर्फ पे खेलते हैं।
जी।
और उनके जो बास डी लीडे एक प्लेयर है उनके, उन्होंने जो बैटिंग की है अभी क्वालिफायर्स में जिम्बाब्वे में, कमाल की, वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ उन्होंने अकेले डेढ़ सौ रन करके मैच जिता दिया। वो टिम डी लीडे जो मेरे साथ खेला करते थे, मैं हॉलैंड में एक साल खेला हूँ, उनके बेटे हैं। और रॉलफ डी वैन डर मर्वा जो साउथ अफ्रीका से खेलते थे, अब वो क्वालिफाई करके लेफ्ट आर्म स्पिनर वहाँ से खेल रहे हैं।
हम्म। हम्म।
पर अभी साउथ अफ्रीका लीग में he was the top bowler, तो उनके पास एक लेफ्ट आर्म स्पिनर टाइट है, पर एक दो खिलाड़ियों से आप पचास ओवर का मैच नहीं जीत सकते।
लेकिन यहाँ तक पहुँचना भी नेदरलैंड्स के लिए बहुत बड़ी बात है, जैसे कि हमारे दोनों एक्सपर्ट्स कह रहे हैं, और उसके लिए उनकी टीम को मुबारकबाद बनती है। आगे अपना सफ़र और यहाँ का एक्सपीरियंस लेकर ज़रूर ये टीम बेटर करेगी। फाइनली बात कर लेते हैं उस टीम की जिनके खिलाड़ी एक समय पर इंडिया में भी इतने ही पॉपुलर थे जितने अपनी कंट्री में। मैं बात कर रही हूँ साउथ अफ्रीका की। उनके बड़े बड़े खिलाड़ियों के नाम हमारे फिंगर टिप्स पर होते थे, लेकिन साउथ अफ्रीका की जो करंट टीम है वो अपने ही क्राइसिस से लगातार जूझती आ रही है। कई बार ऐसा लगता है कि ये टीम डाउन होकर एकदम से अप हुई है, उभर रही है, लेकिन फिर वापस चले जाते हैं। साउथ अफ्रीका के चांसेस पाजी?
देखिए, इतने एक्सपीरियंस नहीं है। हाल ही में इंग्लैंड को हराया, बड़े ऑस्ट्रेलिया को हराया, बड़े आराम से हराया, पहले दो मैच हार के फिर तीन मैच जीतने के बाद ये कह सकते हैं कि उनमें प्लेयर हैं।
हम्म।
ज़्यादा टीमों के पास यही है कि क्या ये लगातार चार पाँच मैचेस जीत सकते हैं, ऐसी टीम नहीं है। आप टॉप की चार टीमें छोड़ दो तो बाकी ये लगती है हाँ ये किसी को हरा सकते हैं, लेकिन क्या ये लगातार पाँच मैचेस जीत सकते हैं, ऐसी साउथ अफ्रीका की टीम नहीं है। चाहे जितना भी कहो, इन कंडीशन में थोड़ा और मुश्किल हो जाएगा। कुछ साउथ अफ्रीका के प्लेयर यहाँ खेलते हैं, उनको काफ़ी एक्सपीरियंस है, लेकिन जब पूरी टीम आती है तो उनके पास इतना एक्सपीरियंस नहीं है जितना आप इंग्लैंड को कह सकते हो या ऑस्ट्रेलियन टीम को कह सकते हो।
आप अतुल, वही बिट्स एंड पीसेस वाली टीम नजर आती है साउथ अफ्रीका, आप अग्री करेंगे या ऐसी टीम है जो चैलेंज कर सकती है टॉप फोर को?
देखिए मुझे आ, मैं बताता हूँ कि मैं अभी जिम्बाब्वे में था तो मेरे साथ कमेंट्री कर रहे थे वर्नर फिलैंडर, तो बड़ी लंबी बातचीत हुई और मुझे लगता है कि जो प्रॉब्लम है साउथ अफ्रीका cricket में, उनके पास प्लेयर है, पर उन्होंने ज़बरदस्ती जो ये आपको ओरिजिन छः खिलाड़ी ज़बरदस्ती आपको साउथ अफ्रीकन ओरिजिन के चाहिए आपको।
हम्म, कोटा सिस्टम।
तो वो जो हाँ जो कलर्ड प्लेयर्स होने चाहिए, उसके चक्कर में कई प्लेयर्स बाहर जा रहे हैं और कई प्लेयर्स छोड़ के जा रहे हैं, तो उसको चलते हुए उनकी टीम फिर भी कम्पीट कर रही है तो बहुत बड़ी बात है।
हम्म। और ये ये जो खामियाजा है कोटा सिस्टम का, काफ़ी समय से साउथ अफ्रीका की टीम उसको बेयर कर रही है, तो ये हमने हम्म।
पर ये होना नहीं चाहिए।
पहले स्पोर्ट में तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए।
देखिए स्पोर्ट्स में नहीं क्या ये भी जैसे हम कहते हैं हमारे कॉलेज में यूनिवर्सिटीज़ में मेडिकल कॉलेज में कोटा सिस्टम है। नहीं स्पोर्ट्स में एजुकेशन में कोटा सिस्टम होना नहीं चाहिए। और जब ये कोटा सिस्टम आएगा तो आप अफेक्ट होगा क्योंकि आपके best of the best player खेलने चाहिए वो चाहे किसी जगह से भी आएँ। और जब से ये सुना है कि उनके छः कलर्ड प्लेयर ज़रूर खेलने चाहिए तो मुझे ये लगता है कि अनफेयर है।
जी, और साउथ अफ्रीका की टीम का ये कोटा सिस्टम अपने आप में एक बड़ी डिबेट है, एक बड़े एक बड़ा टॉपिक है जिस पर हमें लंबी चर्चा करनी पड़ेगी। लेकिन 10 टीमें World Cup की, उन पर जो चर्चा हमने की, कपिल पाजी ने अपना ओपिनियन बता दिया, अतुल ने अपना बता दिया, चलते चलते छुपके जीतेगा तो इंडिया ही मेरे ख्याल से <laughs> क्योंकि पाजी गुस्सा करते हैं, इतनी जल्दी प्रिडिक्ट नहीं करना चाहिए, कोई दबाव नहीं है, खुल के खेलिए, लंबा टूर्नामेंट है और लास्ट तक जाके पता चलेगा कौन होगा सिकंदर, भारत की पिचेस पर कौन लेके जाएगा World Cup. थैंक यू ये चर्चा में हमारे साथ जुड़ने के लिए। आपके कोई भी कमेंट्स हो, ओपिनियन हो, आप इस वीडियो के लिंक के नीचे उसे हमें बता सकते हैं, शेयर कर सकते हैं।